नमस्ते। आज हिंदी व्याकरण के अंतर्गत हम समास पर चर्चा करेंगे। सबसे पहले समास की परिभाषा। दो या दो से अधिक शब्दों से मिलकर बना हुआ एक नया और सार्थक शब्द समास कहलाता है। समास का अर्थ होता है संक्षिप्तीकरण। समास में दो शब्द होते हैं। पहले शब्द को पूर्व पद और दूसरे शब्द को उत्तर पद कहते हैं। उदाहरण, रसोई घर। इसमें रसोई और घर दो शब्द हैं, जिसमें रसोई को हम पूर्व पद और घर को उत्तर पद कहते हैं। अब हम समास के भेद की चर्चा करते हैं। तो समास के मुख्य रूप से चार भेद होते हैं और दो उसके उपभेद माने गए हैं। समास का सबसे पहला भेद है अव्ययीभाव समास, जिस पर हम चर्चा करेंगे। जिस समास का पहला पद अव्यय हो और प्रधान हो, वह अव्ययीभाव समास कहलाता है। यहाँ पर मैं अव्यय को स्पष्ट कर दूँ। अव्यय ऐसे शब्द हैं जिन पर लिंग, वचन, क्रिया, काल आदि का कोई भी प्रभाव नहीं होता, अर्थात वह किसी भी परिस्थिति में बदलते नहीं हैं। तो अव्ययीभाव समास को पहचानने के लिए यह आवश्यक है कि हम इस बात की पुष्टि करें कि उसका पूर्व पद एक अव्यय है या नहीं। उदाहरण स्वरूप हम देख सकते हैं आजीवन, जीवन भर, इसमें आ जो कि पूर्व पद है और वह एक अव्यय भी है। दूसरा उदाहरण यथाविधि, समास विग्रह विधि के अनुसार। अन्य उदाहरण यथाशक्ति, शक्ति के अनुसार। अब हम समास के दूसरे भेद की चर्चा करेंगे। दूसरा भेद तत्पुरुष समास। जिस समास का उत्तर पद प्रधान हो और पूर्व पद गौण हो, उसे तत्पुरुष समास कहते हैं। उदाहरण के लिए देशभक्ति, देश के लिए भक्ति, ग्रंथकार, ग्रंथ को करने वाला। कुछ अन्य उदाहरण इस प्रकार हैं। पाठशाला, पाठ के लिए शाला, देश निकाला, देश से निकाला। तत्पुरुष समास के भी दो भेद बतलाए गए हैं, पहला कर्मधारय समास और दूसरा द्विगु समास। अब हम कर्मधारय समास पर चर्चा करते हैं। इस समास का भी उत्तर पद ही प्रधान होता है और इसके साथ ही पूर्व पद और उत्तर पद में विशेषण विशेष्य अथवा उपमान और उपमेय का संबंध होता है। इस समास को समझने के लिए हमें यह ध्यान रखना चाहिए विशेष्य और विशेषण, उपमेय और उपमान।
उदाहरण स्वरूप कमल नयन, कमल के समान नयन, लाल मणि, लाल है जो मणि। यहाँ लाल विशेषण है और मणि विशेष्य है। तो इस प्रकार विशेषण और विशेष्य से संबंधित होने के कारण यहाँ पर कर्मधारय समास है। अब तत्पुरुष का अगला भेद है द्विगु समास। जिस समास का पूर्व पद संख्यावाचक विशेषण होता है, वह द्विगु समास कहलाता है। सीधे साधे शब्दों में यदि हम इसकी चर्चा करें तो जिस समास का पूर्व पद यानी पहला पद एक संख्या हो, जैसे एक, दो, तीन, चार, पाँच, सौ, तो जो पूर्व पद एक संख्या हो वह द्विगु समास कहलाता है। उदाहरण स्वरूप त्रिलोक, तीन लोकों का समाहार। तो यहाँ हम देख सकते हैं कि इसका पूर्व पद में तीन जो है वह एक संख्यावाची विशेषण है। नवग्रह, नौ ग्रहों का समूह, यहाँ भी हम पाते हैं कि पूर्व पद एक संख्यावाची विशेषण है। अब समास का अगला भेद है द्वंद्व समास। जिस समास में दोनों पद प्रधान होते हैं और यदि उनका विग्रह किया जाए तो और या लगता है, वह द्वंद्व समास कहलाता है। यहाँ पूर्व पद और उत्तर पद दोनों ही प्रधान होते हैं। उदाहरण स्वरूप राधा कृष्ण, राधा और कृष्ण, सीताराम, सीता और राम। यदि हमें इसका विग्रह करना होता है तो हम बीच से योजक चिन्ह हटाकर उसके स्थान पर और का प्रयोग करते हैं। अब समास के अगले भेद बहुव्रीहि की हम चर्चा करते हैं। जिस समास में दोनों पद अप्रधान होते हैं और उनके अर्थ के अतिरिक्त कोई सांकेतिक अर्थ प्रधान होता है, उसे बहुव्रीहि समास कहते हैं। दूसरे शब्दों में यानी वह अपने सामान्य अर्थ को छोड़कर एक विशेष अर्थ ग्रहण करता है, ऐसे समास को बहुव्रीहि समास कहते हैं। उदाहरण के लिए दशानन, इसका विग्रह करें तो अर्थ होता है जिसके दस मुख हों, परंतु इसका सांकेतिक अर्थ रावण होता है। इसी प्रकार नीलकंठ, इसका विग्रह करें तो नीला है कंठ जिनका, अर्थात इसका सांकेतिक अर्थ शिव है। तो इस प्रकार ये समास के प्रमुख छह भेदों की हमने चर्चा की। मुझे उम्मीद है कि आप इसे भली भांति समझ गए होंगे और अभ्यास से आप समास को निश्चित तौर पर पहचान सकते हैं। धन्यवाद।